Hello aspirants so how are you all I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों में से जिन बच्चों ने भी आज हरियाणा जुडिशरी का एग्ज़ाम दिया है, मैं उम्मीद करती हूँ उन सभी बच्चों का पेपर बहुत अच्छा हुआ हो, क्योंकि अगर आपने नोटिस किया तो इस बार का हरियाणा जुडिशरी का exam was very very factual very direct अगर सीपीसी को छोड़ दें तो उसके अलावा जितने भी सेक्शंस आए थे, जितने भी क्वेश्चंस थे वो बहुत ही डायरेक्ट थे। कंसेप्ट पूछा था तो बहुत डीप में घुस के नहीं पूछा था, जो बहुत अच्छी चीज़ है। हाँ इसका ड्रॉबैक हम ये कह सकते हैं कि जब इस तरह का पेपर सेट होता है तो कट ऑफ़ काफ़ी हाई जाती है। तो लेट्स सी क्या होता है बट येस आज का पेपर काफ़ी अच्छा था। जो बच्चे हरियाणा या फिर दिल्ली जुडिशरी को फोकस कर रहे हैं, देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी जो मेरा अपना एक्सपीरियंस रहा है। वो ये है कि अब ये मत सोचिएगा कि डीजीएस और हरियाणा का एग्ज़ाम इस पैटर्न पे होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। DGS and Haryana specially DGS they are famous कि वो conceptual question practical practical situation based questions बहुत ज़्यादा पूछते हैं, ठीक है? उनके इनफैक्ट कहीं से भी क्वेश्चन घुमा देंगे, जब आप एग्ज़ाम हॉल से बाहर आओगे तब आपको लगेगा कि अच्छा ये पूछ रहा था। इस टाइप में माहिर होते हैं डीजीएस के क्वेश्चंस को फ्रेम करने वाले। तो आपको अपनी पढ़ाई का जो लेवल है वो उसी पर रखना होगा जैसे कि अभी तक आप करते आए हैं। बट येस इस चीज़ को कोई नकार नहीं सकता है कि अगर आपको बेयर एक्ट अच्छे से तैयार है राइट जिस तरह से मैं अभी आपको दो दिन पढ़ाई हूँ अमेंडमेंट मैंने बोला 2013-18 का साथ में देखते चलिए कि सेक्शन से रिलेट कर रहा है देखते चलिए एसेंशियल्स देखते चलिए इलस्ट्रेशंस देखते चलिए। अगर आपने इस तरह से कुछ पढ़ाई की है, आपका बेयर एक्ट पे आपकी कमांड अच्छी है तो ज़ाहिर सी बात है आपका एग्ज़ाम क्लियर होने से कोई रोक नहीं सकता है, चाहे जितना भी टफ पेपर सेट हो, क्योंकि अमाउंट ऑफ़ क्वेश्चंस इतने होते हैं कि आप पीटी क्लियर कर लें, ठीक है? तो ये तो हरियाणा की बात थी। अब आप लोगों में से जो लोग भी हरियाणा का एग्ज़ाम दे के रिटर्न आ रहे हैं और अगर ये वीडियो देख रहे हैं, देखिए आपका एग्ज़ाम कैसा भी हुआ हो डज नॉट मैटर अच्छा हुआ वेल एंड गुड आगे बढ़ो, मेंस की तैयारी करो। अगर मान लो आपको कहीं भी डाउट लगता है कि ये वाला पोर्शन कम अच्छा हुआ या शायद मेरा हो या ना हो, गलतियाँ ज़्यादा हो गई, नेगेटिव मार्किंग, कोई बात नहीं, अभी बहुत सारे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं, आप बिल्कुल भी हताश नहीं होएँगे। आपको करना क्या है, कहाँ कमी रह गई उसे देखो और सुधार करो, दैट्स इट. अगर इतना कर लिया तो आपका एग्ज़ाम ज़रूर निकलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो आगे बढ़ते जाना है, यही जीवन जीवन में ऐसा होता है, हम आगे बढ़ते जाते हैं, एग्ज़ाम हमें यही चीज़ सिखाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम तुरंत आज की सीरीज़, जिसमें हमारा जो आज का पहला क्वेश्चन है, that is in which of the following offence, निम्न में से दिए गए किन अपराधों में मेंस रिया मेंस रिया का हिंदी मुझे नहीं पता, I am so sorry, but mens rea आप बच्चे समझ पाओगे हिंदी मीडियम वाले, क्योंकि मैं इंग्लिश में भी मेंस रिया हिंदी में भी मेंस रिया बोलते हैं, is not an essential element. देखो मैं अपनी तरफ से आप लोगों को एक ट्रिक बताती हूँ। जब भी एग्जाम हॉल में बैठते हो, एग्जाम पेपर आपके हाथ में रहता है, नॉट शब्द जहाँ दिखा उसको काले पेन से या जो भी पेन आपके हाथ में हो, इतना बड़ा सर्कल बनाना ना कि नॉट दिमाग में छिप छप जाए। क्या होता है कि हम ध्यान नहीं देते, बाय मिस्टेक हमसे ये गलती होती है कि नॉट नहीं दिखता है और हम क्वेश्चन पता है क्या पढ़ के आते हैं, ये पढ़ लेते हैं, in which of the following offence mens rea is an essential element, और बस वहीं पे हमारा सवाल गलत, चाहे आप कितने भी इंटेलिजेंट हो। तो जहाँ पे भी नॉट दिखेगा ना क्वेश्चन में, उसको खूब बड़ा सा अंडा बना लेना, सर्कल बना लेना नॉट के चारों तरफ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसका आंसर है बाइगेमी 494। बाइगेमी अगर आप करते हैं, आपका इंटेंशन रहा है नहीं रहा है डज not matter. अगर आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं या आप पब्लिक न्यूसेंस करते हैं तो आपका इंटेंशन रहा है नहीं रहा है डज not matter. अच्छा, बाइगेमी सेक्शन 494 जब आप पढ़ना तो आप दो चैप्टर्स देखते चलना, चैप्टर नंबर 20 जिसमें बाइगमी दिया है और उसी के साथ चैप्टर नंबर 20 ए जिसमें कौन सा सेक्शन है, very famous and infamous section, section 498 A, जो किसकी बात करता है, क्रूएलिटी की बात करता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, under IPC the offence stalking आ गया ना 2013 अमेंडमेंट। कैसे भी घुमा के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बट क्वेश्चन पूछ रहे हैं। आईपीसी पार्ट में एक क्वेश्चन ये आउट है, आप समझ लीजिए। अगर इसलिए अभी तक आपने चार्ट नहीं बनाया तो प्लीज़ बना लो, कोई एक क्वेश्चन से भी बहुत बड़ा डिफरेंस आता है, मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद पता होगा। तो स्टॉकिंग कहाँ है, डी में है। ये चार के चारों 2013 अमेंडमेंट से आए हैं। Gyan Kaur versus state of Punjab, ये किस चीज़ से रिलेटेड है? देखो जब भी ज्ञान कौर का केस पढ़ना तो उसके पहले दो केसेस और देख लेना, Maruti Shripati Dubal, P Rathinam and then Gyan Kaur, ठीक है। ये आपको देखते चलना है। दोनों अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड से रिलेटेड है, सुसाइड पे डील करते हैं। ये बहुत ही अच्छे केसेस थे और सुसाइड बहुत बढ़िया टॉपिक है। आप समझ लीजिए यूथनेशिया पे ऐसे भी आ चुका है आपके जुडिशियल एग्जाम्स में, तो अगर आप ऐसे प्रिपेयर कर रहे हो और उसमें तो उसमें यूथनेशिया लीगल ऐसे में एक पार्ट उसका रखना ही रखना और ये तीन उस कोई केस उसमें ज़रूर मेंशन करना, ठीक है। तो Gyan Kaur versus state of Punjab, attempt to commit suicide, A is the lover of B, ठीक है, B is wife and, uh, and receives the valuable property belonging to her husband, knowing she has no such authority. Confuse नहीं होना है, ये इलस्ट्रेशन नंबर ओ है, किसका, 378 का। कंफ्यूज नहीं होना है। आईपीसी में जितने इलस्ट्रेशंस हैं, स्पेशली ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी, बिल्कुल छोड़ना मत, सारे इलस्ट्रेशन पढ़ के जाना है, क्वेश्चन आने वाला है, कहाँ गया। सो, ये केस है थेफ्ट का, ठीक है।
Under which of the following offences of uh, IPC even preparation to commit the offence is also punishable? ये आता है dacoity. I think it's 399. Let me cross check. Yes, preparation to commit dacoity भी पनिशेबल है, ये आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। इसके साथ साथ एक लिस्ट बना लो कि कौन कौन से ऑफेंसेस हैं जिनकी प्रिपरेशन भी प्रिपरेशन भी क्या होती है, पनिशेबल होती है। यस, ठीक है, तो ये भी लिस्ट तैयार रहनी चाहिए। और अलॉन्ग विद that robbery के सारे सेक्शंस, डकॉइटी के सारे सेक्शंस, थेफ्ट के सारे सेक्शंस, एक्सटॉर्शन के सारे सेक्शन बिल्कुल बाय हार्ट टिप पे होना ही होना है, इसको नहीं छोड़ना आपको। Next, A instigate B to murder C, A B को इंस्टिगेट करता है कि सी को मार डालो, अबेटमेंट का बात की बात है, ठीक है। But the offence is however not committed. देखो ये थोड़ा सा घुमा के सेक्शन, घुमा के तो नहीं है, तो एकदम डायरेक्ट बात क्या होती है जब हम सेक्शन 107, 108, यानी मैं किसकी बात कर रही हूँ, अबेटमेंट की बात कर रही हूँ। जब हम इन सेक्शंस को पढ़ते हैं ना तो हम आगे के सेक्शंस को छोड़ देते हैं, अगर अनलेस कि हमें किसी टीचर ने पढ़ाया ना हो, चाहे हमारे कॉलेज में या कोचिंग इंस्टीट्यूट में, या हमारे किसी सीनियर ने ना बताया हो, या हमने पी वाई क्यू एनालिसिस ना किया हो, तो हम आगे के जो सेक्शन है ना 113, 114, 115 छोड़ देते हैं। हमें लगता है इसमें क्या है, अबेटमेंट में तो बस 107, 108 ये पता हो तो चल जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके प्रीलिम्स में, मेंस में इसी पर क्वेश्चन बनता है, इसी पर कि अबेटर प्रेजेंट था कि अबेटर प्रेजेंट नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पे आपने सिर्फ एक वर्ड ध्यान देना है, या फिर ऑफेंस कमिट हुआ, ऑफेंस नहीं कमिट हुआ, यहाँ पे सब कुछ ठीक है, सब कुछ अबेटमेंट जैसा लग रहा है, लेकिन ऑफेंस यहाँ पे कमिट ही नहीं हुआ, ठीक है। तो इसकी जो पनिशमेंट है that is imprisonment up to seven years and fine. Let me cross check, just wait a minute, it is question number 16। सात साल की पनिशमेंट है। Yes, imprisonment up to seven years. अच्छा, ये कौन सा सेक्शन था? ये 115 था, ठीक है। तो बहुत रफली आपको ऊपर ऊपर से ही देखना है कि किस सेक्शन में ऑफेंस कमिट हुआ, नहीं हुआ, कौन से सेक्शन में अबेटर प्रेजेंट रहा, नहीं रहा। देखो अभी तो अगेन वही बात आ जाती है, मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व कराना ये इस वीडियो का एम है, नहीं तो ये सारे टॉपिक डिटेल डिस्कशन करने में अगर एक घंटा हम दे दें properly, one hour to one point five hours, कभी आपका ना क्वेश्चन गलत होगा ना कंसेप्चुअली आप वीक होंगे इसमें, ठीक है। तो कभी ज़रूर हम इस पर डिस्कशन करेंगे, अभी फ़िलहाल इस तरह से आप पीटी के लिए तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट है, A causes cattle to enter upon a field belonging to B, intending, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म इंटेंडिंग, इंटेंशन आ गया टू कॉज, इंटेंशन है का, कारित करने का, कॉज मतलब कारित करने का, and knowing that it is likely to cause, knowing मतलब उसको नॉलेज है, यानी उसको ज्ञान है कि जो काम मैं करने जा रहा हूँ, इससे ये डैमेज ये क्षति बी के क्रॉप को बी की फ़सलों को हो जाएगी। तो ये जब जहाँ पे इंटेंशन और नॉलेज दोनों है, किसी दूसरे पर्सन को हार्म कॉज करने की, उसको डैमेज कॉज करने की लॉस कॉज करने की तो ये क्वेश्चन ये आपका सेक्शन 425 मिसचिफ ठीक है? इसकी पनिशमेंट कहाँ है? 426 425 याद रहेगा मिसचिफ है तो 426 अपने आप ही याद हो जाएगा आपको। Next is A found B a feeble old women A को बी मिलती है जो बहुत ही वृद्ध एक महिला है, औरत है स्टीलिंग इस क्रॉप वो उसके खेतों में फ़सल चोरी कर रही है। अब ए क्या करता है, उसको इतना मारता है A beats her so violently that she died इतना उसको मारता है कि उसकी डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे एक इस चीज़ के लिए लाइबल होगा causing grievous hurt murder culpable homicide no offence no offence की बात नहीं है, देखो राइट टू डिफेंस प्रॉपर्टी ये तो है ही बट इस केस में he has exceeded his right to defence तो यहाँ पे ये कल्पो कल्पेबल होमिसाइड में, यानी इसका तो हिंदी आई सॉरी इसका हिंदी मुझे नहीं पता है कल्पेबल होमिसाइड का। मानव वध करके कुछ था तो हाँ तो इसमें फिर वो पनिश हो जाएगा इन कल्पेबल होमिसाइड क्यों? क्योंकि he has exceeded his right to private defence in which of the following is not an essential element of the offence of acid attack फिर से 2013 का अमेंडमेंट से क्वेश्चन है acid attack 326 A partial damage deformity on burn यहाँ पे देखो नॉट आ गया ना कि एसेंशियल एलिमेंट नहीं है एसिड अटैक का। तो पार्शियल डैमेज डिफॉर्मिटी और बर्न ये तो है ही। मेमिंग डिसफिगरिंग या डिसेबलमेंट यानी जो चेहरा है वो आपका डिसफिगर हो गया है, जहाँ पे भी एसिड पड़ा बॉडी के जिस पार्ट पे भी वो डिसफिगर हो गया। ओनली बॉडीली पेन ये बहुत कॉमन सेंस से भी ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। डैमेज हो गया डिसफिगरमेंट हो गया या ग्रीवस हर्ट हो गया तो यहाँ पे आएगा ये बॉडली पेन ये तो आपके हर्ट का पार्ट है तो यहाँ पे राइट आंसर है ओनली बॉडली पेन अब यहाँ पे देखो, अगर आप ये नॉट मिस कर देंगे तो भाई आप बताओ ये आपके क्वेश्चन सही होगा कि गलत, एकदम गलत हो जाएगा। तो नॉट जहाँ पे दिखे, एक बड़ा सा क्या लगाना है सर्कल ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट हम। Where a man secretly captures images of women secretly image निकाल रहा है महिला की who was using washroom for changing her clothes जो वॉशरूम यूज़ कर रही थी और वो चुपके से उसकी फ़ोटो खींच रहा है तो ये आता है वॉयरिज्म इसकी भी हिंदी मुझे नहीं पता, मैं आपसे पहले ही माफ़ी मांग चुकी हूँ कि मेरी legal Hindi is not that good और मेरे पास बेयर एक्ट भी डिग्लॉट नहीं है कि मैं इसमें देख के आपको बताती। But yes I am damn sure ये आपको सेक्शन पता होगा कि it's three fifty four C voyeurism जिसे बोलते हैं। जब आप छुप के किसी महिला की तस्वीर वगैरह निकालते हैं, जब जब ऐसे टाइम पे जब वो एक्सपेक्ट कर रही हो कि उसे कोई ना देख रहा हो, उस ऑफेंस को हम वॉयरिज्म कहते हैं। A man who monitors the use यहाँ पे कोई महिला है जो इंटरनेट पे, जैसे कि हम लोग इंटरनेट पे काम करते हैं, अब कोई एक आदमी वो चुपके से उस चीज़ को मॉनिटर कर रहा हो, यानी नज़र रख रहा हो कि मैं इंटरनेट पे क्या क्या करती हूँ, क्या नहीं करती हूँ, या बार बार ईमेल कर रहा हो और any other form of electronic communication से वो परेशान कर रहा हो, तो इसको हम स्टॉकिंग बोलते हैं, यानी पीछा करना। देखो 354 डी में है ये। पीछा करने का मतलब ये नहीं कि आप जब सड़क पे या कहीं फिजिकली ही किसी का पीछा करें। अगर आप इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू भी अगर आप किसी को स्टॉक करते हैं, उनका पीछा करते हैं, तो वो भी पनिशेबल है। और कहाँ पे? 354 डी, वो भी एक तरह का ऑफेंस है। The famous pronouncement of Delhi High Court regarding constitutional validity of 377, ये है सुरेश कुमार कौशल। देखो ये सब केसेस आप सोचोगे दिल्ली हाई कोर्ट का क्वेश्चन है, ये उत्तराखंड में क्यों पूछ रहा था, इसलिए पूछ रहा है क्योंकि ये दिल्ली हाई कोर्ट के है, सिर्फ यही इसका एक इम्पोर्टेंस नहीं है। इम्पोर्टेंस ये है कि ये इतने लैंडमार्क रहे हैं कि इन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, जो कॉन्स्टिट्यूशन का इंटरप्रिटेशन है, सुप्रीम कोर्ट तक के जजेस को हेल्प की है इन डिसाइडिंग अदर केसेस, ठीक है। तो ये काफ़ी लैंडमार्क हो जाते हैं। तो इस तरह से सिर्फ दिल्ली ही नहीं, किसी भी स्टेट में कोई केस आता है तो हम उसे रेफर करते हैं। तो ये कौन सा केस था? Suresh Kumar Kaushal versus Naz Foundation. For the offences relating to marriage under the IPC the minimum punishment, ये किस सेक्शन में दी गई है? ये बहुत डायरेक्ट, डायरेक्ट ये सेक्शन है आपका। ये I think it's section number four hundred and it's ninety seven और what, let me cross check please. It's four ninety eight, yes four ninety seven तो अडल्ट्री है, ठीक है। 498 में ही जो मिनिमम पनिशमेंट है वो दी गई है। ये भी नोट कर लो कितनी मिनिमम पनिशमेंट है, 2 इयर्स फाइन या फिर बोथ, ठीक है। What is the chapter number of marriage? Twenty A. Four ninety eight जो है वो कहाँ पे है आपका? ट्वेंटी ए। यस, मुझे थोड़ा डाउट था तो I just cross checked it. तो ट्वेंटी ए में तो आपका सिर्फ एक ही सेक्शन है, that is 498। तो ये था चैप्टर नंबर 20 जहाँ पे 498 जो लास्ट सेक्शन है वो आपको बताता है मिनिमम पनिशमेंट के बारे में, दैट इज़ 2 इयर्स या फाइन या फिर बोथ। तो आपको ये जो ऑफेंसेस रिलेटिंग टू मैरिज है इनको भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। और 498 ए तो सबको याद ही है। A enters B's house through a window with a view to intimidate B, ठीक है। Here A has committed the offence of house breaking, excuse me. तो गाइज मैं आपको सी टी एच टी वाला बता ही चुकी हूँ, एक बार फिर से देख लीजिए फटाफट। आपको क्या लिखना है, 441, मैं सिर्फ अब फोर फोर लिखूंगी, 42, 43, 44, 45 और 46। स्टार्टिंग में सी टी, फिर एच टी, ठीक है, फिर एल एच टी, उसके बाद एल एच टी एन, रात में घुस रहे हैं भाई किसी के घर में, फिर H B and then H B N, ठीक है। इसको लिख के लगा लो, बिल्कुल भी भूलना नहीं है। ये चीज़ अगर आप सिर्फ ऐसे लिख के रखोगे आपको याद रह जाएगी, इलस्ट्रेशन आपने खुद पढ़ना है।
नेक्स्ट देखो A pulls an earring worn by a woman एक महिला है जिसने ईयर रिंग पहनी है ए उसको खींच लेता है। उसकी वजह से क्या होता है, उसके कान कट जाते हैं और बहुत बैडली इंजर हो जाता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑफेंस किया ए ने? उसने किया एक्सटॉर्शन ठीक है ना रॉबरी नहीं लगाना है। उसके बाद देखिए which of the following pairs is not correctly match तो यहाँ पे बहुत सीधे सीधे दिख रहा है कि सेक्शन 497 के आगे क्या लिखा है, कोई स्टोरी लिखी है, हमें उससे मतलब नहीं है क्योंकि section 497 is adultery right तो यहाँ पे यही हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि नॉट को हमने ध्यान दिया था। फिर अकॉर्डिंग टू सेक्शन 82 देखो 82, 83, 82, 83, 82 जहाँ पे भी आएगा आईपीसी का सात साल या उससे कम उम्र के बच्चों की बात की गई है और 83 में सात साल या फिर उससे ज़्यादा कहाँ तक बारह सात से लेके बारह उम्र तक के बच्चों की बात 83 में है 82 में सेवन ईयर्स ठीक है। उसके बाद क्या है the offence of dacoity under IPC में भी कमिटेड बाय वे ऑफ तो डेकॉइटी हमेशा पाँच या पाँच से ज़्यादा लोग रहते हैं तभी कमिट होती है तो इसका राइट आंसर होगा रॉबरी क्योंकि रॉबरी में भी पाँच या पाँच से ज़्यादा लोग होते हैं तभी उसको हम रॉबरी कहते हैं, ठीक है। तो ये थे आज के आपके क्वेश्चंस। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और आईपीसी और एविडेंस के क्वेश्चंस लेके आ रहे हैं, तो आप ट्यून इन रहिए, ये वीडियो अच्छे से देखिए, शॉर्ट नोट्स फटाफट बना लीजिए और नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए तुरंत ही लेकर आती हूँ। So thank you so much.